लश्कर तैयबा के जाँ बहक हुए मिलिटेंट नवीद जट के मुआविन को आज NIA की अदालत ने उनकी प्रॉपर्टी को आज सीज कर दिया है। नाज़रीन, आए रोज़ जम्मू कश्मीर में मुख्तलिफ तहकीकाती एजेंसियाँ जैसे कि CIK, SIA या दीगर जो तहकीकाती एजेंसियाँ हैं, उनकी जानिब से छापामार कार्रवाइयाँ अंजाम दी जाती है। वहीं आज NIA ने, यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने जनूबी कश्मीर के Pulwama ज़िला में छापामार कार्रवाई अंजाम दी है और इस कार्रवाई के दौरान NIA के अहलकारों ने Pulwama ज़िला में एक शख्स की प्रॉपर्टी को जब्त किया है जो कि 2018 से ज़ेर हिरासत में है और आज NIA ने उनकी ज़मीनों पर कब्ज़ा कर लिया है। जिस शख्स की प्रॉपर्टी को जब्त किया गया है उनका नाम मोहम्मद टीका खान वल्द अब्दुल अहद खान है और ये संगू नारबल Pulwama का रिहायशी है। आपको बताते चले कि NIA ने एक सर्वे नंबर 176 के तहत इनकी प्रॉपर्टीज़ को जब्त किया है, जिसमें एक कनाल और दस अशारिया पाँच मरला अराजी जो कि बेगम बाग में वाक़ है और साथ ही करालपुरा में उनकी आठ कनाल और छः मरला मिल्कियती अराजी को NIA ने जब्त किया है। मज़कूरा शख्स की मिल्कियती अराजी में जो ज़मीनें जब्त की गई है उनमें बागात और दीगर जो ज़मीनें हैं वो शामिल है। हुकाम ने इस हवाले से वजाहत भी की है और जिसमें उन्होंने ये बताया कि मज़कूरा शख्स की जो जायदाद है जिसे NIA ने एक खुसूसी अदालत के हुक्म के तामील पर UAPA act के तहत इनकी ज़मीनों को जब्त किया है। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि साल 2018 में श्रीनगर के एक अस्पताल से गैर मुल्की मिलिटेंट जिनका नाम नवीद जट है जो कि जाँ बहक हुए हैं, उनके फ़रार होने में टीका खान ने मदद की थी, जिसके बाद 2018 में ही इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था और उस वक़्त से वो बैरूनी रियासत की जेल में बंद है। और इसी केस के चलते आज NIA ने टीका खान की जायदादों को जब्त किया है।